Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए स्वेटर का बहुत ही सुंदर और बढ़िया पैटर्न लेके आई हूँ। ये बनाना बहुत ही इजी है और देखने में भी बहुत ही ब्यूटीफुल है। अब मैं बनाना स्टार्ट करती हूँ। ये पैटर्न का मैंने एक छोटा सा बॉर्डर बना लिया है। आप अपने हिसाब से स्वेटर के कुंडे लगाएं और बॉर्डर के ऊपर पहले कुंडे बढ़ा लें, फिर पैटर्न स्टार्ट करें। पहला कुंडा इसको बिना बुने ही उतार लिया। फिर आगे धागा अपनी तरफ को करके यानी फ्रंट साइड को करके पहला कुंडा इसको बिना बुने ही उतार लिया। आगे का कुंडा धागा सिलाई के ऊपर ले जाके फिर कुंडा निकाल लिया। यानी जिस कुंडे को नहीं बुना है इसके ऊपर से धागा ले जाके फिर अगले वाले कुंडे को बुनना है। धागा अपनी साइड को करके यानी फ्रंट साइड को करके आगे वाले कुंडे को ऐसे उतार लेना है, इसको ऐसे उतारना है। एक इसको ऐसे भी उतार सकते हैं, लेकिन ये उल्टी सिलाई में फिर कठिन हो जाता है बनाना, तो ऐसे उतार लें तो आसान है। ऐसे आगे वाला कुंडा इसको बुनना है, तो यहीं से ही धागा ले जाके इसको सीधा बुन लेना है और इसको इस धागे को भी लूज ही रखना है। आगे भी धागा अपनी साइड को करके कुंडा बिना बुने ही उतार लेना है और आगे वाला कुंडा इसको बुनना है। धागा इसी कुंडे के ऊपर से ले जाकर कुंडा बुन लेना है ऐसे। आगे भी धागा फ्रंट साइड को करके कुंडा बिना बुने ही उतार लिया। आगे वाला कुंडा बुनना है, लेकिन इस धागे को इसी कुंडे के ऊपर से ले जाके ऐसे सीधा निकाल लेना है। ऐसे धागा इस कुंडे के ऊपर से अपने आप ही आ जाता है। ये पूरी सिलाई में ऐसा ही बनता रहेगा।
इसमें एक कुंडा बुन लिया और एक कुंडा उसको बिना बुने ही स्लिप कर लिया। लेकिन जिस कुंडे को हम स्लिप कर रहे हैं, उसके ऊपर से धागे वाला एक कुंडा ऐसे जा रहा है, ये वाला ऐसे। अब बैक साइड सेकंड रो, इसमें पहले कुंडे को बिना बुने उतार लिया, स्लिप कर लिया। आगे जो फ़र्स्ट रो में हम जिस कुंडे के ऊपर ऐसे धागा लपेट रहे थे, अब सेकंड रो में भी बैक साइड में भी इसको नहीं बुनना है और इसके ऊपर ऐसे ही धागा लपेट कर इसको छोड़ देना है ऐसे। और आगे वाले कुंडा उल्टा है, इसको उल्टा बुन लेना है। आगे भी वैसे ही कुंडा है जिसको फ़र्स्ट रो में नहीं बुना है और इसके ऊपर एक पहले से ही धागा है। अब इस बैक साइड में भी इसके ऊपर से ऐसे धागा घुमा देना और इसको बुनना नहीं है, इसको ऐसे ही छोड़ देना है इसको ऐसे। अब इसके ऊपर दो धागे हो गए हैं कुंडे के ऊपर। आगे वाला कुंडा उल्टा है, इसको उल्टा ही बुन लेना है। आगे भी ऐसे ही कुंडा है, इन दोनों को सिलाई के ऊपर लेकर जो एक धागा भी है ऐसे ले लेना है और ऐसे धागा निकाल लेना है सिलाई के ऊपर से और इसको छोड़ देना है ऐसे ही। आगे वाला कुंडा ये उल्टा है, इसको उल्टा ही बुन लेना है। आगे भी वैसे ही कुंडा है बिना बुने हुआ। इस कुंडे को दो सिलाइयों में नहीं बुनना है और ऊपर से दो धागे ऐसे ही लपेटने हैं सिलाई के ऊपर, फ़र्स्ट रो में भी और सेकंड रो में भी। और जो आगे वाला कुंडा उल्टा है इसको बुन लेना है। ये फ़र्स्ट रो वाला धागा है और ये नीचे कुंडा बिना बुना हुआ है। अब ये सेकंड रो है, बैक साइड है, तो इसमें भी ऐसे ही इसको सिलाई के ऊपर ले लेना है और ऐसे ही धागा लपेटना है और इसको छोड़ देना है। और ये लास्ट कुंडा इसको भी बुन लिया। अब ये सेकंड रो कंप्लीट हो गई है, यानी दो सिलाई हो गई है। अब ये थर्ड रो यानी तीसरी सिलाई स्टार्ट है। पहला कुंडा इसको स्लिप कर लिया। अब जिस कुंडे को हम दो सिलाइयों में नहीं बुन रहे थे, अब इसको बुनना है। तो अब ये दो धागे वाले कुंडे हैं और एक नीचा नीचे कुंडा है, तो इसको तीनों को मिला के ऐसे बुन लेना है, ऐसे कुंडा निकाल लेना है। आगे वाला सीधा कुंडा है, इसको सीधा ही निकालना है। आगे भी इन तीनों को इकट्ठा निकाल लेना है, ऐसे ही कुंडा निकाल लेना है इनसे। आगे भी सीधा कुंडा है, इसको सीधा ही बुन लेना है।
ये तीसरी सिलाई में सभी कुंडे बुने जाएँगे। सीधा कुंडा भी और ये जो बिना बुना हुआ कुंडा है दो धागों के साथ इसको भी ऐसे बुन लेना है। और ये लास्ट वाला कुंडा। अब ये फोर्थ रो, फोर्थ रो चौथी सिलाई पूरी सिंपल ही लगनी है। ये उल्टी है सिलाई है, इसको उल्टा ही लगाना है। ये फोर रो कंप्लीट हो गई है, लेकिन अब ये फिफ्थ रो है तो इसमें अब चेंज होने वाला है। अब पहला कुंडा इसको स्लिप कर लिया। अब जिस कुंडे को हम फर्स्ट रो में नहीं बुना था और दो बार धागा लपेटा था इसके ऊपर, अब इस कुंडे को बुन लेना है फिफ्थ रो में। बस यहीं से ध्यान रखना है, जिसको नहीं बुना है उसको बुन लेना है और जिसको बुना था अब इसको बुनना नहीं है। अब धागा अपनी साइड को करके इस कुंडे को बिना बुने ही स्लिप कर लिया और आगे वाला कुंडा इसको बुन लेना है। बस ये ध्यान रखना है कि धागा फ्रंट साइड को करना है, फिर जाके इसको बुनना है। ऐसे धागा फ्रंट साइड को करके कुंडे को स्लिप कर लिया बिना बुने ही। इस कुंडे को पहले फर्स्ट रो में हमने बुना था, अब इसको बुनना नहीं है, अब चेंज होने वाला है। अब आगे वाले कुंडे को जिसको नहीं बुना था उसको बुनना है। अब इस कुंडे के ऊपर से धागा ले जाके ऐसे इस कुंडे को बुनना है, ऐसे। फिर धागा फ्रंट साइड को करके कुंडे को स्लिप कर लिया बिना बुने ही, आगे वाले कुंडे को बुनना है। इसको यहीं से लूज रखना है, ऐसे अंगूठे से तो थोड़ा सा दबा के रखना है ताकि टाइट ना बन जाए, ऐसे।
इसकी भी चार सिलाई ऐसे ही लगेगी। ये फ़र्स्ट रो होगी। सेकंड रो में भी जैसे नीचे वाले पैटर्न का सेकंड रो लगाई है, यानी उल्टी साइड से भी इसके ऊपर से धागा लपेटना है इस कुंडे के ऊपर से, ऐसे ही इसको बुनना ही नहीं है। फिर जो सीधी सिलाई आएगी तीसरी वाली सिलाई, उसमें जाके इसको बुन लेना है। और जो चौथी सिलाई आएगी उल्टी, उसको पूरा सिंपल ही लगाना है, उल्टा लगाना है। फिर जाके जो तीसरा पैटर्न पड़ेगा ऊपर जाके, जैसे पहले वाला पड़ा है वैसे ही ऊपर पड़ना है। अब आपको समझ आ गया होगा। तो अगर आपको मेरा बताया हुआ पैटर्न पसंद आ रहा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। अगर आप मेरे चैनल पे नए नए हैं तो भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। धन्यवाद।